दोस्तों, आप यहाँ पर जो ये LED bulb का DRIVER देख रहे हैं, इसमें क्या प्रॉब्लम है वो मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए, इसके लिए मुझे इसमें सीरीज लाइन देना पड़ेगा। तो मैं इसमें सीरीज लाइन देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले मैं सीरीज बोर्ड को चेक कर लेता हूँ कि ये काम करता है या नहीं। तो देखिए, ये बिल्कुल सही काम कर रहा है। अब मैं इसमें लाइन देता हूँ तो देखिए क्या होता है। देखिए, मैं इसमें लाइन दिया तो इसमें कुछ नहीं हुआ, इसमें कुछ नहीं हो रहा है। तो देखिए, ये नहीं जल रहा है और ये भी नहीं जल रहा है। तो देखते हैं फिर से, देखिए इसमें कुछ भी नहीं हो रहा है। तो अब क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस इसमें यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगा हुआ, देखिए यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस है ना, ये ख़राब हो सकता है। तो इसे आप मल्टीमीटर से चेक करके पता कर सकते हैं कि ये ख़राब है या नहीं। मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ इस रेजिस्टेंस को चेक करने का। तो इसका दो लेग है। तो मेरे पास ये सीरीज टेस्ट लैम्प का जो ये वायर है, इसका एक वायर यहाँ पर टच करना है। रेजिस्टेंस का पहला लेग ये है और दूसरा लेग ये है। तो दूसरे वाले लेग पर ही एक वायर को टच करना है और दूसरे वायर को देखिए यहाँ पर टच करना है। देखिए लाइन यहाँ से होकर देखिए यहाँ आता है, यहाँ से यहाँ से फिर रेजिस्टेंस द्वारा यहाँ पर लाइन आ जाता है। तो यहीं पर मुझे टच करना है ये सीरीज टेस्ट लैम्प का वायर, देखिए यहाँ और यहाँ पर। तो देखिए क्या होता है, देखिए यहाँ पर ये LED bulb भी जल रहा है और सीरीज टेस्ट लैम्प भी जल रहा है, ये भी जलता है और ये भी जलता है। देखिए मैं आपको फिर से टच करके दिखाता हूँ। तो देखिए LED bulb भी जल रहा है और सीरीज टेस्ट लैम्प भी जल रहा है। तो इसका मतलब है कि इस DRIVER में लगा हुआ कोई ना कोई कंपोनेंट शॉर्ट ज़रूर है। इस DRIVER में जो ये रेजिस्टेंस लगा हुआ है ये तो ख़राब है ही, साथ में देखिए ये वाला एमओवी जो है ना, जब मैं इसे छू रहा हूँ तो ये काफ़ी गर्म है, काफ़ी गर्म है। मैं इसमें लाइन दिया तो ये यही शॉर्ट है। तो देखिए ये एमओवी जो ख़राब हुआ है वो हाई वोल्टेज के कारण ख़राब हुआ है, ठीक है। तो इसमें अब करना क्या हुआ कि ये वाला जो एमओवी है इसे और इस रेजिस्टेंस को बदलना पड़ेगा। तो मैं इसे बदल देता हूँ, बदलने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इसमें जो ये एमओवी और रेजिस्टेंस लगा हुआ था, ये वाला एमओवी और ये रेजिस्टेंस दोनों ही यहाँ पर बदल दिया। अब मैं इसमें सीरीज लाइन देकर देखता हूँ कि ये जलता है या नहीं। तो अब मैं इसमें सीरीज लाइन दे रहा हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये जलता है या नहीं। तो देखिए मैं यहाँ पर लाइन दिया, सीरीज लाइन, तो देखिए ये LED bulb जल रहा है। देखिए LED bulb जल रहा है लेकिन सीरीज टेस्ट लैम्प नहीं जल रहा है। तो देखिए ये वाला जो सीरीज टेस्ट लैम्प है ये जलना भी नहीं चाहिए। अगर ये जलता है तो आपका LED bulb ख़राब कहलाएगा। ये अभी सीरीज टेस्ट नहीं जलता है, सिर्फ LED bulb देखिए जल रहा है। इसका मतलब है कि हमारा जो है LED bulb बिल्कुल सही हो चुका है। तो अब मैं इसे पूरी तरह से फिट कर लेता हूँ। फिट करने के बाद आपको दिखाता हूँ।
देखिए मैंने इसे अच्छी तरह से फिट कर दी है। अब मैं इसे आपको जलाकर दिखाता हूं। तो देखिए देखिए ये LED bulb अब बिल्कुल सही जल रहा है। अब इसमें किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों इस तरह से आप भी अपने LED bulb को बना सकते हैं।